Kp3 Geographic channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज हम लोग अध्याय सात प्राकृतिक संकट तथा आपदाएँ के भूस्खलन के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे।
आज हम लोग
भूस्खलन प्राकृतिक आपदा के बारे में अध्ययन करेंगे। आइए देखते हैं। इसके पहले हम लोगों ने प्राकृतिक आपदा में भूकंप, सुनामी, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, बाढ़, सूखा के बारे में हम लोग अध्ययन कर चुके लोग यहाँ पर भूस्खलन या कह लीजिए लैंडस्लाइड के बारे में अध्ययन करेंगे।
आज हम आइए देखते हैं।
भूस्खलन, लैंडस्लाइड। श्रीनगर के आसपास राजमार्ग अवरुद्ध होने तथा कोंकण रेलपथ पर चट्टानें गिरने की घटनाएँ प्रायः समाचार पत्रों में पढ़ने के लिए मिल जाती हैं। यह चरम घटना चट्टानों के खंड खिसक कर ढाल के कारण नीचे पहुंचकर भूस्खलन के रूप में परिणत हो जाती हैं। भूस्खलन अन्य प्राकृतिक आपदाओं की तुलना में छोटी सी घटना होते हुए भी राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था को गहराई से प्रभावित करती है। यह अन्य प्राकृतिक आपदाओं की अपेक्षा आकस्मिक, विशेष तथा बृहद स्तर की होती है। भूस्खलन को जन्म देने के लिए स्थानीय कारक उत्तरदायी होते हैं। इस आपदा की संभावना का अनुमान लगाकर भविष्यवाणी करना संभव नहीं है। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे भूस्खलन क्या है। What is landslide. जब प्राकृतिक अथवा मानवीय कारणों से बड़े बड़े भूमिखंड चटक कर धराशायी हो जाते हैं अथवा पर्वतीय ढालों में बड़े बड़े भूखंड नीचे खिसकने लगते हैं तो उसे भूस्खलन कहा जाता है। भूस्खलन कुछ प्राकृतिक कारणों अथवा मानवीय भूलों के कारण होने वाला प्राकृतिक प्रकोप है।
भूस्खलन में गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव के कारण पहाड़ी ढलान से चट्टानें, मिट्टी तथा पेड़ पौधे आदि नीचे की ओर तेज़ी से लुढ़कते हैं। भूस्खलन धीरे धीरे भी होते हैं और आकस्मिक भी। भूस्खलन को निश्चित शब्दों की परिधि में बांधकर उसकी परिभाषा देना कठिन है। फिर भी इन शब्दों में इसे परिभाषित किया जा सकता है। भूस्खलन वह प्राकृतिक आपदा है जो भूविज्ञान के शब्दों में भू आकृतिक ढाल के कारण भूमि उपयोग, वनस्पति आवरण के क्षय के कारण स्थल खंड फिसलकर नीचे पहुँच जाने के कारण उत्पन्न होती हैं। और इस प्रकार से आगे हम लोग चलते हैं, आगे चलते हैं हम लोग, आगे हम लोग देखेंगे भूस्खलन का पूर्वानुमान या चेतावनी। आइए देखते हैं, जिसमें पहला है, किसी पर्वतीय क्षेत्र पर जब भूस्खलन धीरे धीरे होता है तो कुछ संकेतों से उसका पूर्वानुमान हो जाता है। ये संकेत हैं, नंबर एक, खिड़की व दरवाजे जाम होने लगते हैं। दूसरा है, दीवारों के प्लास्टर पर नमी आ जाती है या प्लास्टर तड़क जाता है। तीसरा है, मकान की नींव दीवारों व फर्श पर दरारें पड़ जाती हैं। और नेक्स्ट है, मकान की बाहरी दीवारें तथा सीढ़ियाँ मकान से दूर हट जाती हैं। और नेक्स्ट है, भूमि पर पड़ी दरारें बढ़ने लगती हैं। नेक्स्ट है, गली तथा रास्तों में टूटन व चटकनें आने लगती हैं। नेक्स्ट है, ढलान की तलहटी से पानी निकलने लगता है। और आगे है, भूमि के अंदर पानी, बिजली व जल निकासी के पाइप बिछे होते हैं, वह टूटने लगते हैं। और इस प्रकार से उपर्युक्त संकेत बताते हैं कि उस क्षेत्र में भविष्य में कभी बड़ा भूस्खलन आ सकता है। और इस प्रकार से इस स्थिति में बचाव का समय मिल जाता है। इससे भूस्खलन से होने वाली हानियाँ काफ़ी कम की जा सकती हैं। नेक्स्ट, किंतु भूकंप, बाढ़, चक्रवात या भारी वर्षा के कारण भूस्खलन अचानक होता है। इसमें संभलने का मौका नहीं मिलता और इस प्रकार से ज़्यादा हानि होती है। इसका पूर्वानुमान लगाना कठिन होता है। ज़्यादातर भूस्खलन आकस्मिक ही होते हैं। आइए आगे चलते हैं। आगे हम लोग देखेंगे भूस्खलन के कारण। भूस्खलन के लिए प्राकृतिक तथा मानवीय कारण उत्तरदायी होते हैं। इसमें पहला है का प्राकृतिक कारण। प्राकृतिक कारण है जिसमें पहला है भूकंप। जिन क्षेत्रों में भूकंप आते हैं वहाँ भूस्खलन अधिक होते हैं। और नेक्स्ट है जलवायु या कह लीजिए वेदरिंग। ताप, वर्षा, पाला, हवा, बर्फ आदि द्वारा चट्टानों के अपने ही स्थान पर विखंडित होने से भूस्खलन होता है। और नेक्स्ट है अतिवर्षा। पहाड़ों पर अधिक वर्षा के कारण भी भूखंड खिसकने लगते हैं। आगे है नदी का कटाव। कभी कभी नदी के तीव्र कटाव के कारण भी किनारों के भूखंड टूटकर नदी में खिसक जाते हैं। और आगे है प्राकृतिक कारण के बाद नेक्स्ट है मानवीय कारण। आइए देखते हैं। मानवीय कारण में भूस्खलन के मानवीय कारण हैं। इसमें पहला है वन विनाश। यह भूस्खलन का सबसे महत्वपूर्ण मानवीय कारण है। मानव द्वारा वनों के भारी कटान के कारण पर्वतीय ढाल भूपिंडों को रोके रखने में असमर्थ हो जाते हैं। फलतः पहाड़ी ढालों से बड़े बड़े भूखंड खिसकने लगते हैं। और नेक्स्ट है पर्वतीय सड़कें। पर्वतीय क्षेत्रों में सड़कें, पुल, बाँध तथा सुरंगें बनाने के लिए तथा खदानें खोदने के लिए जब बारूद से तोड़फोड़ की जाती है तो बड़े भाग का भूक्षेत्र कंपायमान हो जाता है, जिसके कारण भूस्खलन होता है। पहाड़ी ढालों पर कृषि करने से भी भूस्खलन होता है। भूस्खलन से धन जन की अपार हानि होती है। पर्वतीय ढालों से जब विशाल भूखंड खिसकते हैं तो गाँव के गाँव उजड़ जाते हैं, सड़कें टूट जाती हैं, नदियों के मार्ग अवरुद्ध हो जाते हैं, बाँध टूट जाते हैं, वनस्पति व वन्य जंतु नष्ट हो जाते हैं तथा पर्यावरण असंतुलित हो जाता है। संचार की लाइनें नष्ट हो जाती हैं, कृषि भूमि नष्ट हो जाती है और इस प्रकार से बाढ़ भी आ जाती है। आगे चलते हैं।
हिमालय क्षेत्र में प्रायः भूस्खलन से धन जन का भारी विनाश होता रहता है। उदाहरण के लिए इसमें पहला है उत्तराखंड में चमोली ज़िले में सन 1977 तथा सन 1986 व सन उन्नीस सौ नवासी में भयंकर भूस्खलन हुए थे। आगे है नेक्स्ट, सन 1978 में उत्तरकाशी ज़िले में गंगा नदी के निकट तीन किलोमीटर क्षेत्र में हुए भारी भूस्खलन ने भागीरथी का रास्ता रोक दिया था, जिससे नदी ने उग्र रूप धारण कर बहुत नुकसान किया था। हिमालय क्षेत्र में होने वाले भूस्खलन का मुख्य कारण वनों का कटाव ही रहा है। आगे हम लोग देखेंगे भूस्खलन से बचाव के उपाय व पूर्व में रखी जाने वाली सावधानियाँ। आइए देखते हैं। भूस्खलन के प्राकृतिक प्रकोप से बचने के लिए आवश्यक है कि इसमें पहला है प्रकृति का संतुलित उपयोग किया जाए तथा उससे ज़्यादा छेड़छाड़ न की जाए। सड़कों, बांधों, पुलों व सुरंगों का निर्माण भी उस क्षेत्र की भूरचना तथा प्राकृतिक दशाओं को देखकर किया जाए तथा इस हेतु की जाने वाली तोड़फोड़ भी ऐसी संतुलित होनी चाहिए कि कम से कम भूमि क्षतिग्रस्त हो। और नेक्स्ट है भूस्खलन को रोकने का सबसे प्रभावी तरीका यह है कि भूस्खलन के क्षेत्र में वनस्पति आच्छादन का विस्तार किया जाए। नेक्स्ट है भूस्खलन संभावित क्षेत्रों का पता लगाकर उस क्षेत्रों में बस्तियाँ न बसाई जाएँ। आगे है पर्वतीय क्षेत्रों में सड़कों तथा सिंचाई की नहरों का निर्माण करते समय इस बात का पूरा ध्यान रखा जाए कि प्राकृतिक जल निकासी व्यवस्था अवरुद्ध न हो जाए। आगे है भूस्खलन को रोकने के लिए मजबूत दीवारों का निर्माण किया जाए। पहाड़ी स्थानों पर सड़कों के किनारे ऐसी दीवारें बनी होती हैं। आगे है मजबूत नींव वाले मकान नक्शे के अनुसार बनाए जाएं ताकि वे भूमि की संचलन शक्ति को सहन कर सकें। नेक्स्ट है पहाड़ी स्थानों पर खड़े ढाल की तलहटी में मकान ना बनाए जाएं। नेक्स्ट है भूस्खलन से पीड़ित लोगों को भोजन, वस्त्र व आवास की सुविधाएँ जुटाकर सहायता की जाए। आगे चलते हैं, आगे हम लोग देखेंगे भारत के भूस्खलन आपदा संभावित क्षेत्र। आइए देखते हैं। भारत के पर्वतीय ढाल वाले क्षेत्र भूस्खलन आपदा संभावित क्षेत्र हैं। इनमें से उल्लेखनीय क्षेत्र इस प्रकार हैं।
जिसमें पहला है अत्यधिक सुभेद्यता वाले क्षेत्र। भारत के अत्यधिक भूस्खलन सुभेद्यता वाले क्षेत्र हिमालयी अस्थिर तथा वे युवा क्षेत्र हैं जहाँ शैलें ढालू और निर्बल हैं। अंडमान निकोबार, पश्चिमी घाट, नीलगिरी पर्वत के अधिक वर्षा प्राप्त करने वाले भाग तथा उत्तरी पूर्वी भारत के भूकंप प्रभावित क्षेत्र हैं। इन क्षेत्रों में नदियों पर विशाल बाँध बनाकर तथा ढाल ढांचे खड़े करके इन्हें अत्यधिक सुभेद्यता वाले क्षेत्र बना दिया है। अधिक सुभेद्यता वाले क्षेत्र, वैसे तो ये क्षेत्र भी अत्यधिक सुभेद्यता वाले क्षेत्रों के समान है, परंतु इन क्षेत्रों में भूस्खलन को नियंत्रित करने वाले कारण कुछ सबल हैं। भारत के अधिक सुभेद्यता वाले क्षेत्र समस्त हिमालयी क्षेत्र तथा असम को छोड़कर समस्त उत्तरी पूर्वी क्षेत्र आता है। और आगे है मध्यम और कम सुभेद्यता वाले क्षेत्र। भारत के मध्यम और कम सुभेद्यता वाले क्षेत्र हिमालय पर्वत के कम वर्षा वाले क्षेत्र, लद्दाख, हिमालय प्रदेश का स्पीति क्षेत्र, अरावली पहाड़ी के कम वर्षा वाले क्षेत्र, इन क्षेत्रों में यदा कदा भूस्खलन की घटनाएँ घटती हैं। और इस प्रकार से झारखंड, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, गोवा और केरल भूस्खलन वाले राज्यों में केरल के खदानों के धंसने से भूस्खलन हो जाता है। और आगे है भूस्खलन प्रभावित अन्य क्षेत्र। आइए देखते हैं भारत के अन्य भूस्खलन प्रभावित क्षेत्रों में राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिमी बंगाल और दक्षिणी भारत के प्रांत आते हैं। चलते हैं आगे है भूस्खलन के परिणाम। आइए देखते हैं भूस्खलन का परिणाम स्थानीय और छोटे क्षेत्रों में देखने को मिलता है। इसके प्रमुख परिणाम दुष्परिणाम इस प्रकार हैं। इसमें पहला है सड़क भागों का अवरुद्ध हो जाना और रेल पटरियों का टूट जाना। नेक्स्ट है चट्टानों के विशाल खंड गिरने से नदियों का मार्ग रुक जाना। नेक्स्ट है नदियों के मार्ग बदल लेना तथा उनमें बाढ़ आ जाना। नेक्स्ट है भूस्खलन का परिणाम भारी जन धन की हानि के रूप में देखा जा सकता है। और नेक्स्ट है परिवहन ठप पड़ जाना तथा आर्थिक विकास की गति मंद पड़ जाना। और इस प्रकार से सारांश में हम कह सकते हैं कि विशालकाय बांधों और पर्वतीय ढालों पर विकास कार्य प्रतिबंधित करके भूस्खलन को रोका जाना चाहिए। बृहद स्तर पर वृक्षारोपण करके तथा हरित आवरण बनाकर स्थानांतरित कृषि पर रोक लगाकर तथा ढालों से मानव आवास हटाकर भूस्खलन के दुष्परिणामों से बचा जा सकता है। और इस प्रकार से केंद्र सरकार, राज्य सरकार, स्थानीय प्रशासन और स्वयंसेवी संगठनों को इसके लिए परस्पर हाथ मिलाकर कार्य करना चाहिए। और इस प्रकार से आज हम लोगों ने भूस्खलन के बारे में अध्ययन किया। आज यहीं तक। बहुत बहुत धन्यवाद।